गुड मॉर्निंग, डॉक्टर शेफाली और आप। आज का वीडियो है जो pregnancy में हमें लाल दाने होते हैं, rash होती है, itching होती है, उसके क्या-क्या कारण होते हैं। देखिए, जो rash हमें नॉर्मली pregnancy में हमारे फैट के बढ़ने की वजह से, स्किन की स्ट्रेचिंग की वजह से और जो स्ट्राया हमारी बॉडी में हो जाते हैं स्ट्रेच मार्क्स, उसकी वजह से होती है, वो होती है P U P P in pregnancy, मतलब प्लूराइटिस, प्लाक्स। ये इसलिए होती है क्योंकि बहुत ज़्यादा हमारी स्किन की स्ट्रेचिंग होती है, कनेक्टिव टिश्यू में ब्रेकेज होता है, तो कहीं ना कहीं लाल दाने एलर्जी की वजह से भी हो जाते हैं। ये इतने हार्मफुल नहीं होते, इनका कॉज भी कोई अभी तक प्रूवन नहीं है, यही मानते हैं कि स्ट्रेच मार्क्स की वजह से होते हैं। इनका बेबी पर और आप पर कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। इसमें सिंपल हमें इरिटेशन होती है, खुजली आती रहती है, लाल दाने होते हैं, जलन होती है। इसका ट्रीटमेंट सिंपल, आप कोई भी एंटी एलर्जिक लीजिए, आप, अ, जो पेपरमिंट्स वगैरह है जो क्रीम्स में वो लगा सकते हैं, लैक्टोकैलामाइन लगाइए, अलोए वेरा अप्लाई कीजिए, नारियल के तेल में कपूर डाल के लगाइए, जो आइस पैक्स हमको ठंडक देते हैं वो लगा सकते हैं। इसके साथ ही लिक्विड ज़्यादा लीजिए, हाइड्रेशन मेंटेन कीजिए तो आपको खुजली कम आएगी। ये सबसे कॉमन कारण है, normally eighth ninth month of pregnancy में होता है, इसकी चिंता नहीं करनी। सेकेंड, जो खुजली का कारण होता है वो होता है Cholestasis In Pregnancy. इसीलिए जब भी कोई भी प्रेग्नेंट लेडी आती है जिसके पेट पे, कमर पे, हाथ पे, पैर पे लाल दाने हैं, तो सबसे पहले एक कॉमन ब्लड टेस्ट कराया जाता है, लिवर फंक्शन टेस्ट। उसके अंदर हम बिलीरुबिन देखते हैं, S G O T, S G P T, alkaline phosphatase. मेरे ख्याल से हर प्रेग्नेंट लेडी को आजकल इसके बारे में पता होता है। ये होता है Cholestasis In Pregnancy, जो कि pregnancy की वजह से, बच्चे की वजह से, प्लाजेंटा की वजह से हमें होता है। इसमें हमारे लिवर पर प्रेशर पड़ता है, जोर होता है, जिसकी वजह से उसकी फंक्शनिंग गड़बड़ होती है, तो बाइल सॉल्ट, बाइल एसिड्स बहुत ज़्यादा बनने लग जाते हैं। आम भाषा में कहूँ तो बॉडी में peeliya जैसी स्थिति हो जाती है। यही मैं अपनी प्रेग्नेंट लेडी को भी बोलती हूँ कि वैसे ही प्रिकॉशन रखने हैं जैसे हम लोग jaundice या peeliya में रखते हैं। कैसे? सबसे पहला आपको डाइट का ध्यान रखना है। यदि आपका S G O T, S G P T 70-80 से ज़्यादा है, अल्कलाइन फॉस्फेटेज नॉर्मल रेंज 150-200 की रेंज से ऊपर आने लग गया है, या फिर आपका बिलीरुबिन भी बढ़ गया है, तो आपको अपनी डाइट में कार्बोहाइड्रेट ज़्यादा लेना है, आपको प्रोटीन ज़्यादा लेना है, फैट्स एकदम कम करने हैं। कैसे? आपको काउ मिल्क लेना है मलाई निकाल के, बफेलो मिल्क आपको नहीं लेना, फैट, बटर, घी बिल्कुल डाइट में कम करना है। साथ में अगर आप दही की लस्सी ले रहे हैं तो आप बिल्कुल पतला करके छाछ की फॉर्म में लीजिए, गाढ़ी लस्सी मत लीजिए क्योंकि उससे भी आपको फैट ज़्यादा मिलता है। पनीर, छेना, जो संदेश मिठाई है वो मुझे भी बहुत पसंद है और मैं प्रेग्नेंट लेडीज़ को भी बहुत बोलती हूँ, वो लीजिए। आप चीज़ खा सकते हैं, आप ग्रेट करके कोकोनट की मिठाई खा सकते हैं। इसके अलावा कोकोनट वाटर लीजिए। आपको सारे juices, fruits, watermelon, musk melon, नींबू की शिकंजी, ये सब लेना है, लाइट चीज़ें, ताकि आपके लिवर का रेजुविनेशन होगा। लिवर लाइट रहेगा, उसको बहुत ज़्यादा भारी खाने को डाइजेस्ट नहीं करना पड़ेगा, तो उस पर प्रेशर कम पड़ेगा। इस तरह की आपको डाइट लेनी है। सेकेंडली, आपको हम कुछ टैबलेट्स देते हैं जिनमें अर्सोडिऑक्सीकोलिक एसिड सॉल्ट होता है, जो यूडिलिव, यूडीहेपोर्ट बहुत सारे ब्रांड्स में अवेलेबल होती है। हम लोग लीव 52 टैबलेट भी देते हैं, हम लोग कुछ सिरप्स भी देते हैं जिसमें लिवर एंजाइम्स होते हैं, तो उससे भी आपके S G O T, S G P T decrease होते हैं। ये आप दिन में 2 बार या 3 बार की डोज नॉर्मली लेते हैं। 300 मिलीग्राम की अर्सोडिऑक्सीकोलेट की टैबलेट आती है। कई बार हम उसे 7 दिन 10 दिन देते हैं, जिससे कि आपके लिवर के एंजाइम्स कम हो जाते हैं, तो हम ब्रेक दे देते हैं। फिर से यदि हमें लगता है कि एलएफटी तो नॉर्मल है, liver function test, blood test, लेकिन आपको सिम्टम्स आ रहे हैं, आपको फिर भी itching, खुजली, लाल दाने, जलन हो रही है, तो हम दोबारा से 7 से 10 दिन ये टैबलेट रिपीट कर देते हैं। साथ में जिंक, मल्टीविटामिन टैबलेट भी आपको देते हैं, तो इससे भी आपको itching में राहत मिलती है। इसके अलावा कोई भी एंटी एलर्जिक, फेक्सोफेनाडिन, एटरैक्स, ये कॉमन गोलियां हम देते हैं जिससे कि आपको itching कम होती है। अदरवाइज आप रात को सो भी नहीं पाते, घबराहट होती है, बिल्कुल नींद नहीं आती, आपको फीटल मूवमेंट भी कम हो सकते हैं। फिर आपको डेक्सोना या बीटामेथासोन के स्टेरॉइड के इंजेक्शन भी हम देते हैं, जो आप एज अर्ली एज 28 हफ्ते भी ले सकते हैं, as late as 35 to 36 weeks भी ले सकते हैं। इससे आपको स्टेरॉइड से itching में भी राहत मिलती है, साथ साथ में बच्चे की मैच्योरिटी भी जल्दी होती है, क्योंकि Cholestasis का साइड इफेक्ट कई बार बच्चे पे पड़ता है। इसके अंदर जो प्लाजेंटा होता है उसमें भी बाइल सॉल्ट जम जाता है, जिसकी वजह से बच्चे को जो ब्लड सप्लाई होती है वो कम हो सकती है, तो बच्चे के चारों तरफ का पानी कम हो सकता है, ओलिगोहाइड्रेमनियोस होता है। साथ साथ में जो आईयूजीआर बच्चे हैं, बच्चे का हो सकता है जितना वेट गेन होना चाहिए वो ना हो, तो IUGR intrauterine growth restriction भी मिलता है, बच्चे का वेट नॉर्मल से कम मिलता है। तो इसीलिए जब Cholestasis होता है तो हम पेशेंट को बोलते हैं सीरियल अल्ट्रासाउंड्स अपने फ्रिक्वेंटली कराते रहिए, मूवमेंट्स का ध्यान रखिए, फीटल हार्ट रेगुलर डॉक्टर के पास जाकर के अपनी मॉनिटरिंग कराते रहिए, 8 से 10 मूवमेंट जरूर होने चाहिए, डाइट जैसी बताई है लेते रहिए।
अल्ट्रासाउंड में डॉपलर अल्ट्रासाउंड ज़रूर कराइए, क्योंकि इसमें Cholestasis से कई बार ब्लड सप्लाई बच्चे की कम होती है, तो आपको पता चलता रहेगा कि बच्चे को कंप्लीट ब्लड मिल रहा है कि नहीं। इसके अंदर यदि बहुत सिवियर ये हो जाता है, अनकंट्रोल्ड होता है कि लिवर के एंजाइम नहीं गिर रहे, आपकी खुजली में आराम नहीं आ रहा, सारे मेजर्स लेने के बावजूद भी, तो नॉर्मली हम लोग रिकमेंड करते हैं कि 37-38 वीक्स पर आप डिलीवरी करवा लीजिए। आप 37 वीक्स पर अपना इंटरनल चेकअप कराइए। यदि यूट्रस 1 या 2 फिंगर ओपन है तो आप डॉक्टर से डिस्कस करके पेन स्टार्ट करवा के भी नॉर्मल डिलीवरी करा सकते हैं, क्योंकि इसमें बच्चे के पॉटी करने का, मेकोनियम पास करने का डर रहता है, क्योंकि कई बार ऑक्सीजन की कमी की वजह से, प्रॉपर ऑक्सीजन नहीं मिलने से, प्रॉपर वाटर चारों तरफ नहीं होने से, बच्चे की ग्रोथ कम होने की वजह से मेकोनियम पास कर देता है, तो बच्चे को दिक्कत रहती है अंदर। तो हम सोचते हैं कि एक लेवल की मैच्योरिटी हो गई तो या तो नॉर्मल डिलीवरी हो जाए या अनकंट्रोल्ड Cholestasis है, किसी भी तरह से ठीक नहीं हो रहा, इवन हम ड्रिप्स लगाते हैं एलामीन की, प्रोटीन की, आपको डेक्सट्रोज की, ग्लूकोज की ड्रिप्स लगाई जाती है ताकि ये लिवर एंजाइम कम हो सके, बच्चे की ग्रोथ हो सके, बच्चे का वेट बढ़ सके। इन सब के बावजूद भी यदि ये सब ठीक नहीं होता तो कई बार हमें इलेक्टिव सिजेरियन पर भी जाना पड़ जाता है। तो इसीलिए Cholestasis का नॉलेज होना आपको बहुत ज़रूरी है। नॉर्मली ये pregnancy के 7वें महीने से चालू होता है और डिलीवरी के बाद ही आपको चैन की सांस लेने देता है। तो इसलिए जितना नॉलेज आपके लिए ज़रूरी था मैंने आपको सारा दे दिया। फिर भी कुछ क्वेश्चन रह गए हों, कुछ नहीं समझ आया हो, आप कमेंट सेक्शन में बेझिझक डालिए, मैं फिर से आपके लिए वीडियो बना दूंगी। इसी तरह से प्यार देते रहिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए और उसे भी कराइए ताकि नए-नए टॉपिक्स पर मैं आपका नॉलेज बढ़ा सकूं। Stay healthy, stay positive, pregnancy enjoy कीजिए, खूब अच्छे से खाइए ताकि आपको कोई भी कॉम्प्लिकेशन छू ना पाए।